अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं Ahsan Mahmood and welcome to Zaions. Last video में हमने display property की जो टेबल रिलेटेड values हैं उनमें ऑलमोस्ट 80% values को स्टडी कर लिया था। आज की वीडियो में हम वहीं से कंटिन्यू करेंगे और बाकी जो टेबल रिलेटेड वैल्यू है display property की उसको फाइनलाइज करेंगे। चलते हैं वीडियो की तरफ। मैं यहाँ पे कोड एडिटर को ओपन कर लूँगा और साथ ही क्रोम ब्राउज़र को भी ओपन कर लूँगा। लास्ट टाइम हमने यहाँ तक स्टडी किया था जिसमें कि हमने जो टेबल रिलेटेड values को अभी तक स्टडी किया है उनमें है डिस्प्ले टेबल सबसे पहले, उसके बाद display table header, display table row और display table caption, display table column group, display table column, display table row group और डिस्प्ले सेल। इन प्रॉपर्टीज को अभी तक हम स्टडी कर चुके हैं। जो प्रॉपर्टीज डिस्प्ले की टेबल के रिलेटेड हमारी रहती हैं उनमें है डिस्प्ले Table-Footer-Group और Inline-Table. ये दो प्रॉपर्टीज मेनली हमारी रहती हैं। लास्ट प्रॉपर्टी में बेसिकली हम, मैंने आपको एक छोटा सा टेस्ट दिया था जो कि था कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो टेबल डाटा सेल्स हैं उनके गिर्द भी बॉर्डर शो हो रहा है, जबकि हमारे कस्टम टेबल में वो बॉर्डर शो नहीं हो रहा। तो ये आपका छोटा सा एक टेस्ट था कि यहाँ पे भी आपने उसको शो करवाना था बॉर्डर को। हम इससे स्टार्ट करेंगे और उसके बाद आगे कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे बॉर्डर शो करवाने के लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे इंस्पेक्ट ओपन कर लूंगा। राइट क्लिक करके आप इंस्पेक्ट पे क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज शॉर्टकट की यूज कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे शॉर्टकट की यूज किया है, command plus option plus I. उसको दबाएंगे तो क्लोज भी हो जाएगा और फिर दबाएंगे तो ओपन भी हो जाएगा। ये मैक ओएस की शॉर्टकट की है। यहाँ पे मैं कोड में आ जाता हूँ और सबसे पहले ये बॉर्डर वाला जो इशू है उसको रिजोल्व कर लेते हैं। बॉर्डर जो है वो टी हेड पे किस तरह आ रहा है कि यहाँ पे बेसिकली मैंने इसे बॉर्डर यहाँ पे असाइन किया है टेबल और टी हेड को। यहाँ पे अब मुझे टी आर टी डी को भी बॉर्डर चाहिए तो मैं सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे डॉट टी डी उसको मेंशन कर दूंगा। यहाँ पे आके रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि हमारा एंड रिजल्ट जो है वो सेम हो चुका है। अब हम नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने से पहले एक चीज जो और यहाँ पे मुझे अभी फर्क नजर आया है वो ये है कि ये जो हमारे टेक्स्ट है बेसिकली टी एच का जो टेबल हेडर सेल्स हैं उनका जो टेक्स्ट है वो सेंटर अलाइन है एक्चुअल टेबल में, जबकि हमारा जो है वो लेफ्ट अलाइन है। उसको फुली क्लियर करने के लिए मैं यहाँ पे नेम में भी थोड़ा सा डाटा ऐड कर दूंगा और ताकि वो काफ़ी इजी हो जाए हमारे लिए देखना।
रिफ्रेश, तो आप देख सकते हैं कि नेम जो है वो सेंटर अलाइन है। इसी तरह आईडी पे भी आप थोड़ा सा एतबार कर सकते हैं, वो भी सेंटर अलाइन है। यहाँ पे ये जो है वो लेफ्ट अलाइन है। ये आपका शॉर्ट टेस्ट है, वीडियो को पॉज करें और यहाँ पे जो टी एच है उनमें जो टेक्स्ट है उसको सेंटर अलाइन करें। होपफुली आपने वीडियो को पॉज किया होगा और इस टेस्ट को कंप्लीट किया होगा। अब हम इसे मिलके कंप्लीट करेंगे। ये बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड था, हमने सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे टी एच जो है वहां पे टेक्स्ट अलाइन सेंटर करना था। सेव, रिफ्रेश, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एंड रिजल्ट अब सेम भी हो चुका है और बेटर भी हो चुका है। अब हम कंटिन्यू करेंगे और एक चीज जो यहाँ पे अभी भी रहती है वो ये यहाँ पे पैडिंग है, ये चीज मुझसे मिस हो गई। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास वन पिक्सल पैडिंग भी इसको असाइन है। तो अब मुझे ये प्रॉपर्टी टी एच के लिए भी चाहिए और टी डी के लिए भी चाहिए। अगेन आपका ये शॉर्ट टेस्ट है, वीडियो को पॉज करें और ये प्रॉपर्टी मुझे टी एच और टी डी दोनों को असाइन करके दिखाएं। होपफुली आपने वीडियो को पॉज किया होगा। यहां से मैं इस जो प्रॉपर्टी है उसको कट कर दूंगा और ये हमारे पास ऑलरेडी वो रूल यहाँ पे अवेलेबल है। यहाँ पे सिर्फ हम पैडिंग को असाइन कर देंगे, क्योंकि टी एच को यहाँ पे बोल्ड और सेंटर लाइन भी असाइन हो रहा है, इस वजह से वो हमें टी सॉरी यहाँ पे टी एच को असाइन हो रहा है, हमें वो टी डी पे नहीं चाहिए, इस वजह से हमने उससे यहाँ पे मेंशन नहीं किया। रिफ्रेश, और अब आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल एग्जैक्टली सेम हो चुका है। अब हम नेक्स्ट कंटिन्यू करेंगे और मूव ऑन करेंगे जो हमारी नेक्स्ट प्रॉपर्टी रह चुकी है उस पे, जो कि है Table-Footer-Group. सबसे पहले मैं एक्चुअल जो टैग्स के साथ टेबल है उसमें इसको इम्प्लीमेंट करूंगा, जो कि है टी फुट, और उसमें आ जाएगा टी आर, और इसके अंदर मैं एलिमेंट ले आऊंगा टी डी, यहाँ पे बेसिकली ये आ जाएगा। और इसमें अभी के लिए जो टेबल हेडर में बेसिकली डाटा है वही सेम मैं यहाँ पे शो करवाना चाह रहा हूँ। आईडी, इसको मैं रिपीट कर लूंगा, नेम और साथ में ईमेल। सेव करते हैं और यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं। यहाँ पे सेव नहीं हुआ, रिफ्रेश करते हैं तो आप देख सकते हैं कि जो एंड रिजल्ट है वो इस तरह है कि जो ऊपर जो डाटा लिखा हुआ था वही नीचे भी लिखा हुआ है। मैं यहाँ पे सिर्फ एक चेंज करूंगा कि बेसिकली इनको एक स्पेशल क्लास दे के टेक्स्ट सेंटर, इनका जो टेक्स्ट है उसको भी सेंटर कर लूंगा, क्योंकि वो मुझे एंड रिजल्ट चाहिए। मैं बोल्ड नहीं करना चाह रहा, सिर्फ सेंटर लाइन करना चाह रहा हूँ। अगर मैं बोल्ड भी करना चाहता तो बेसिकली मैं सिर्फ टी एच ई यहाँ पे यूज कर लेता।
ये मैं क्लास टेक्स्ट सेंटर की क्लास दूंगा और टेक्स्ट अलाइन सेंटर इसको अप्लाई करके ये हमारे पास सेंटर रिजल्ट आ गया। अब हम इस सेम रिजल्ट को इम्प्लीमेंट करेंगे कस्टम CSS सेटिंग के साथ। सबसे पहले मैं यहाँ पे कोड में आ जाऊंगा और जो टी फुट के रिस्पेक्टिव है एक डिव ऐड करूंगा, उसको क्लास दे दूंगा टी फुट। इसमें हमारे पास डिव एक आ जाएगी जिसको क्लास मिल जाएगी टी आर जो हमारे पास ऑलरेडी है, और उसमें बेसिकली डिव आ जाएगी जिसको क्लास मिल जाएगी टी डी जो भी हमारे पास ऑलरेडी है। और इसको सेंटर अलाइन भी करना है तो मैं टेक्स्ट सेंटर ऑलरेडी दे दूंगा, आईडी साथ में नेम और साथ में ईमेल। इसी के साथ देखते हैं कि एंड रिजल्ट अभी तक क्या है, क्योंकि हमारे पास टी आर भी थी, टी डी भी थी और टेक्स्ट सेंटर, इन तीनों को ऑलरेडी CSS लगी हुई है, सिर्फ टी फुट नहीं है। देखते हैं, रिफ्रेश किया तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा एंड रिजल्ट है वो बहुत हद तक सेम है, सिर्फ एक चीज को जो उसको समझ नहीं लगी कि ये एक टी फुट के सेक्शन में आना था, सिर्फ ये चीज रह गई। उसके लिए अब मैं यहाँ पे आऊंगा और जो टी फुट है उसको इंप्लीमेंट कर दूंगा display table footer group, save, refresh, और अब आप देख सकते हैं कि हमारा एंड रिजल्ट जो है वो बिल्कुल सेम है जैसे कि ऊपर है। इसी के साथ हमने इस प्रॉपर्टी को भी कवर कर लिया। लास्ट हमारी एक ही प्रॉपर्टी रह गई है जो कि है Inline-table, ये हमारी प्रॉपर्टी रह गई है। उसके अलावा बाकी हमने सबको स्टडी कर लिया है। नेक्स्ट अब हम इसे स्टडी करेंगे और उसी के साथ हमारा ये सेक्शन कंक्लूड हो जाएगा। टेबल को स्टडी करने से पहले बेसिकली ये समझना पड़ेगा कि ये जरूरी क्यों है। मैं यहाँ पर इस टेबल को कॉपी पेस्ट करता हूँ, मैंने कॉपी पेस्ट किया और विजुअली आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास बहुत सारी जगह है जिसमें कि कुछ नहीं तो कम से कम एक टेबल तो और आ ही सकता है, अगर दो नहीं भी आ सकते तो। लेकिन मैं यहाँ पे रिफ्रेश करूंगा तो वो टेबल नीचे ही शो हो रहा है, क्योंकि टेबल भी समझ लें कि एज अ डिस्प्ले ब्लॉक की तरह काम कर रहा है कि उसके लेफ्ट या राइट पे कोई चीज नहीं आने दे रहा। यहाँ पे मैं इसको इस तरह भी शो करवा सकता हूँ कि अगर मैं इन दोनों के दरमियान सिंपल एक स्पैन एलिमेंट यूज करता हूँ और उसमें लिख देता हूँ अपना नाम, Ahsan Mahmood लिख देता हूँ, सेव, रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि वो इन दोनों के सेंटर में आया है वर्टिकली और, अ, बेसिकली वर्टिकली आया, ना कि हॉरिजॉन्टली, ना इसके आगे आया और ना ही इसके पीछे आया, बल्कि इन दोनों के सेंटर में आया है ये वर्टिकली।
तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि क्यों हमें Inline-Table की जरूरत हो सकती है। मैं यहाँ पे आऊंगा और मैं सिर्फ ये मेन जो टेबल की क्लास है इसको रिप्लेस कर दूंगा Inline-Table से। अभी <laughs> फर्क ये पड़ेगा कि ये डिस्टर्ब हो जाएगा। रिफ्रेश किया वो डिस्टर्ब हो गया, ओके, क्योंकि Inline-Table अभी एग्जिस्ट नहीं करती वो क्लास हमारी। मैं यहाँ पे आऊंगा Inline-Table और display inline table, save, refresh, और अब आप देख सकते हैं कि ये हो गया। अभी मसला कहाँ पे है, एक तो इसको स्पेसिंग नहीं अलाउ और कोलैप्स जो बॉर्डर कोलैप्स है वो नहीं allow, border spacing, border collapse और बाकी जो बॉर्डर की प्रॉपर्टी वो भी नहीं अलाउ, तो उसको हम करेक्ट कर देते हैं। अब वो हमें कहाँ कहाँ पे चाहिए, मुझे बेसिकली ये जो प्रॉपर्टी है या स्पेसिंग और कोलैप्स वाली ये टेबल पे भी चाहिए और Inline-Table पे भी चाहिए। एक ये आपका शॉर्ट टेस्ट है और दूसरा बेसिकली मुझे ये बॉर्डर भी चाहिए। ये दो चीजें मुझे चाहिए। ये दोनों आपके शॉर्ट टेस्ट हैं। वीडियो को पॉज करें और इनको प्रॉपरली Inline-Table पर भी इंप्लीमेंट करें। होपफुली आपने वीडियो को पॉज किया होगा और इसे ट्राई किया होगा। मैं यहाँ पे नीचे आ जाऊंगा और सबसे पहले एक नया रूल आउट करूंगा टेबल और Inline-Table का। इसमें मुझे ये दो प्रॉपर्टीज चाहिए। एक सेव करूंगा, रिफ्रेश, तो आप देख सकते हैं कि ऑलमोस्ट 50% कवर हो गया। एक चीज रहती है जो इस Inline-Table को बॉर्डर असाइन करना। मैं इस क्लास को कॉपी करूंगा और बॉर्डर हमारा यहाँ पे असाइन हो रहा है, यहाँ पे बेसिकली मैं उसको असाइन कर दूंगा। सेव, रिफ्रेश, और अब आप देख सकते हैं कि एंड रिजल्ट हमारा बिल्कुल सेम हो गया और पहले से बेहतर भी हो गया क्योंकि अब इनलाइन भी हो सकता है। मैं यहाँ पे आके इसको भी टेबल इनलाइन कर दूंगा, Inline-Table, सेव और रिफ्रेश करूंगा तो आप देख सकते हैं कि ये हमारा एंड रिजल्ट। इसी के साथ हमने जो डिस्प्ले की प्रॉपर्टी थी उसमें टेबल रिलेटेड जो values थी उनको कवर कर लिया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जगह पे काम आता है, लेकिन इससे भी ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है बेसिकली डिस्प्ले फ्लेक्स, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो और ज्यादा मॉडर्न और उससे इंपॉर्टेंट है लेकिन अभी इतना कॉमनली यूज नहीं होता, मॉडर्न है क्योंकि ज्यादा मेनली अभी जो ज्यादा बेसिकली कंपोनेंट लाइब्रेरीज हैं जिनमें Bootstrap, Ionic, Material UI, Ant Design, इस तरह की और भी बहुत सारी कंपोनेंट जो लाइब्रेरीज हैं जिनको ऑब्वियसली इंशाल्लाह हम फ्यूचर में स्टडी कर रहे होंगे, वो ज्यादातर अभी फ्लेक्स बॉक्स जो डिस्प्ले फ्लेक्स है उसको यूज कर रहे हैं। इस वजह से वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मेनली हम डिस्प्ले में डिस्प्ले फ्लेक्स तक स्टडी करके वहां पे स्टॉप कर देंगे, क्योंकि डिस्प्ले ग्रिड पे अगर जाएंगे तो वो थोड़ा सा अभी के लिए मुश्किल होगा। <laughs> ये भी थोड़ा मुश्किल है लेकिन ये जरूरी है, ज्यादा जरूरी है। इसको हम स्टडी करने के बाद डिस्प्ले की प्रॉपर्टी को वहाँ पे स्टॉप कर देंगे और उसके बाद और CSS की जो प्रॉपर्टीज हैं जो इम्पोर्टेंट है, जो आपको पता होनी चाहिए, उनको स्टडी करेंगे और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द CSS का जो मॉड्यूल है फंडामेंटल्स का उसको कंक्लूड करें और उसके बाद फिर हम अपने पहले एक प्रॉपर टेस्ट से स्टार्ट करेंगे जिसमें कि मैं कोई भी W3 एक टेम्पलेट उठा लेंगे हम और उसको क्लोन करने की कोशिश करेंगे। वो क्लोन करेंगे और उसके बाद फिर आगे हम काम करेंगे, जावास के फंडामेंटल्स से स्टार्ट करेंगे, उसमें फिर बेसिक फंक्शनैलिटी ऐड करेंगे और so on and so forth आगे सीखते जाएंगे अनटिल अनलेस के हम अपना फुल स्टैक डेवलपमेंट कंप्लीट कर लें इंशाल्लाह। ओके, ये हमारा रोड मैप है प्रॉपरली। पहले हम फ्रंट एंड डेवलपमेंट को कंप्लीट करेंगे, फिर बैक एंड पे स्टार्ट करेंगे और मूव फॉरवर्ड करते जाएंगे। आज की वीडियो में हमने इसको जो स्टडी किया उसको एक दफ़ा रिपीट कर लेते हैं ताकि वो कंफर्म हो जाए और ज़रा हमें याद रहे। हमने इसको टेबल फुटर को और बेसिकली उसके अलावा Inline-Table को किया। बाकी जो हमारी प्रॉपर्टीज थी वो हमने लास्ट वीडियो में स्टडी किया था, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने डिस्प्ले में टेबल रिलेटेड जो उसकी डिस्प्ले की प्रॉपर्टी की values होती हैं उनको कवर कर लिया है। होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ उसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करें, मैं उसका जवाब दूंगा। वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि इस तरह की और बहुत सी वीडियोस आने वाली है। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
Don't forget to like this video and also subscribe to my channel.